स्टूडेंट्स, आज हम intermediate filament के बारे में पढ़ेंगे, जो कि साइटोस्केलेटन का तीसरा फिलामेंट है। पहला फिलामेंट हमने पढ़ा माइक्रोफिलामेंट, दूसरा फिलामेंट हमने पढ़ा माइक्रोट्यूब्यूल, और ये थर्ड फिलामेंट है जिसको हम कहते हैं intermediate filament. इसका जो डायमीटर है वो एक्टिन फिलामेंट और माइक्रोट्यूब्यूल के बीच में होता है, इसलिए इसको intermediate filament कहते हैं। Intermediate filaments, they are found in the cytoplasm of most animal cells but not all animal cells. In most animal cells they are tensile and they are rope like. ये रस्सी की तरह से होते हैं। इसकी जो intermediate filament की जो सब यूनिट होती है, ये इसका एक सब यूनिट है intermediate filament protein monomer. इस मोनोमर से दो मोनोमर मिलके, two monomers they assemble and they form the dimer. ये एक डाइमर है और ये जो मोनोमेरिक यूनिट है इसकी सब यूनिट है, इसमें एक सेंट्रल रॉड है with two globular region at either ends. ये अमीनो ग्लोब्यूलर हेड है, ये कार्बोक्सिल टर्मिनल टेल है। तो ये दो है, ये बीच में रॉड है। इस तरह से इसकी दो मोनोमर्स मिलके एक डाइमर बनाती हैं, एंड टू एंड बिल्कुल एक दूसरे के साथ लगती हैं, और दो डाइमर मिलके, two dimers they form a tetramer. ये बिल्कुल देखिए, ये एक डाइमर है और एक दूसरा डाइमर है, ये दोनों एक दूसरे को ओवरलैप करते हुए पूरी लेंथ स्ट्रेच रहते हैं। और ये जो टेट्रामर्स होते हैं, tetramers can pack together and assemble into helical array and produce rope like intermediate filament. ये intermediate filament है। इसके इतने पोर्शन को ज़रा सा हम मैग्नीफाई करके देखें तो इस तरह से आएगा। ये टेट्रामर्स हैं, ये बिल्कुल पंक्तिबद्ध लाइन से एक दूसरे के ऊपर स्ट्रेच रहते हैं और जैसे रस्सी में बहुत सारे उसके स्टैंड्स एक दूसरे के साथ ऐंठे रहते हैं, ट्विन करते हैं, उस तरह से ये many strands of tetramer They twist against each other and they form a rope like filament called as intermediate filament. इस intermediate filament का जो डायमीटर होता है वो 10 एन एम होता है। माइक्रोट्यूब्यूल का डायमीटर जो है वो 25 एन एम है। एक्टिन फिलामेंट का जो डायमीटर है वो 5 टू 7 एन एम है। तो इन दोनों के बीच का जो ये डायमीटर है 10 एन एम, तो इसके कारण ड्यू टू दिस रीज़न कि ये दोनों के बीच में पड़ रहा है, इसका नाम दिया जाता है intermediate, intermediate filament. Intermediate filaments are generally permanent cytoplasmic structures and they rarely break down. They usually persist in the cells of, uh, in the cytoplasm. तो ये जो Filaments हैं यहाँ हमने देखा है, इनका ये जो फंक्शन है, ऐसे सेल्स जिनके ऊपर which are subject to more mechanical stress, ऐसे सेल्स ऐसे जिनके ऊपर मैकेनिकल स्ट्रेस बहुत अधिक होता है, उन सेल्स के साइटोप्लाज्म में intermediate filaments के नंबर बहुत ज़्यादा होते हैं। ये एपिथेलियल सेल्स हैं और इसमें ये intermediate filaments हैं। ये एक सेल है और ये दूसरा सेल है, और ये जो सर्कुलर थोड़े-थोड़े पैच दिखलाए गए हैं ये जंक्शन है, दो सेल के बीच के जंक्शन है। दो प्लाज्मा मेम्ब्रेन को जो जंक्शन फॉर्म कर रहे हैं, जो दोनों अटैच कर रहे हैं, ये जंक्शंस हैं। इसके पहले जब हम आपको सेल जंक्शन पढ़ाए थे तो बताए थे कि दो प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो एक दूसरे के करीब आती हैं और दोनों एक छोटे-छोटे पैचेस के द्वारा जो कि प्रोटीन से एक दूसरे से अटैच हो जाती हैं, और intermediate filaments इस प्रोटीन में एंकर्ड होती हैं। सेल साइटोप्लाज्म की intermediate filaments इस जंक्शन पर एंकर्ड होती हैं। तो इस सेल के, के साइटोप्लाज्म का के जो इंटरमीडिएट फिलामेंट हैं और ये जो दूसरा सेल है उसके जो intermediate filaments हैं, देखिए ये सब सेल जंक्शंस पर एंकर्ड हैं। एक सेल की प्लाज्मा मेम्ब्रेन जहां दूसरे सेल की प्लाज्मा मेम्ब्रेन से मिल रही है, उस पर जंक्शंस पाए जाते हैं, स्मॉल, अ, सर्कुलर पैच टाइप से हैं और ये प्रोटीन्स हैं। तो दोनों प्लाज्मा मेम्ब्रेन में कुछ प्रोटीन्स होती हैं जो, जिनको हम कैडरिन्स कहते हैं। वो कैडरिन्स एक दूसरे के साथ फर्म है, अ, शेक हैंड करती हैं, बहुत कड़ाई से एक दूसरे को पकड़ती हैं और छूटने नहीं पाती। तो दो सेल्स आपस में पकड़ मजबूत करते हैं और ये जो intermediate filaments हैं वो इन जंक्शंस में एंकर्ड हैं, उनके साथ जुड़े। ये दूसरा सेल है, ये तीसरा सेल है, ये यहाँ देखिए इसका ये जंक्शन है, ये तीसरे सेल की intermediate filaments हैं। तो सब एक दूसरे के साथ करते हैं और इसको इन सेल्स में टेंसाइल स्ट्रेंथ पै-, पैदा करते हैं, तनाव सहने की क्षमता प्रोड्यूस करते हैं, मैकेनिकल स्ट्रेस सहने की क्षमता प्रोड्यूस करते हैं और जिससे सेल जो है रप्चर नहीं होने पा-, पाता है, टूटने नहीं पाता है। ये एक हमने डायग्राम बना दिया आपको। ये न्यूक्लियस है, ये साइटोप्लाज्म है, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है और इस पर एट प्लेसेस जहाँ दोनों सेल की प्लाज्मा मेम्ब्रेन मिल रही हैं ये जंक्शंस हैं और ये जंक्शंस पर intermediate filaments एंकर्ड हैं। तो इसको स्ट्रेच किया जा रहा है। ये देखिए दोनों एरो ये जो शो कर रहे हैं वो कह रहा है कि इसको स्ट्रेच किया जा रहा है, फैलाया जा रहा है intermediate filaments के कारण। Due to presence of intermediate filaments cells remain intact and together. आप देखिए यहाँ पर इसकी ये हाइट ज़्यादा है और इसको जब खींचा गया तो सेल इस तरह से लंबाई में बढ़ गया और हाइट में थोड़ा कम हो गया। इसका ये जो न्यूक्लियस है यहाँ जैसे सर्कुलर है, यहाँ थोड़ा सा इसको हम इस तरह से शो कर रहे हैं ताकि ये खिंचाव के कारण स्ट्रेचिंग हुई है, लेकिन यहाँ पर सेल्स जो हैं रप्चर नहीं होने पाते हैं। The cells remain intact and together. और यहाँ पर ये वही चीज़ दिखलाई जा रही है, ये तो जंक्शंस तो हैं लेकिन इसमें intermediate filaments नहीं है, विदाउट intermediate फिलामेंट। और यहाँ पर भी स्ट्रेचिंग हो रही है, स्ट्रेचिंग विदाउट intermediate filaments. इसका रिजल्ट क्या हो रहा है, ये देखिए सेल एक दूसरे से टूट जा रहे हैं, रप्चर हो जा रहे हैं, अलग हो जा रहे हैं। तो ये रप्चर शो किया जा रहा है कि सेल्स एक दूसरे से अलग हो गए और यहाँ पर सेल्स रप्चर। तो intermediate filaments का जो मेन फंक्शन हो गया कि वो इसको टेंसाइल स्ट्रेंथ देता है। They are rope like, ये रस्सी की तरह से होते हैं और इस जंक्शंस में अपनी मजबूती से पकड़ बनाए रखते हैं। और सेल्स पर जब मैकेनिकल स्ट्रेस होता है तो उसको सेल्स को फटने नहीं देते हैं, सेल्स को टिश्यूज़ में इंटैक्ट बनाए रखते हैं। Uh, they remain together in the tissue. और यहाँ पर intermediate filaments नहीं है तो सेल यहाँ पर रप्चर हो जा रहा है।
जो साइटोप्लाज्म में intermediate filaments पाए जाते हैं, मेजर intermediate filaments जो हैं वो इतने तरह के होते हैं। एक तो साइटोप्लाज्म में पाए जाने वाले होंगे, मेनली साइटोप्लाज्म में ही intermediate filaments पाए जाते हैं, तो ये कई तरह के होते हैं। एक तरह के इंटरमीडिएट फिलामेंट को कहते हैं केराटिन। वो कहाँ पाया जाएगा केराटिन? केराटिन पाया जाएगा इपिथीलिया में। जैसे ये स्किन इपिथीलिया है तो इसके सेल्स को इंटैक्ट बनाने के लिए इसमें रप्चर न होने पाए, स्किन पर बहुत मैकेनिकल स्ट्रेस पड़ता है <clears throat> तो इस मैकेनिकल स्ट्रेस से इसको प्रोटेक्ट करता है। दूसरा है वाइमेंटिन एंड वाइमेंटिन रिलेटेड। ये प्रोटीन कहाँ पाई जाएगी? intermediate filaments कहाँ पाए जाएंगे? ये कनेक्टिव टिश्यूज़ में पाए जाएंगे, मसल्स में पाए जाएंगे और न्यूरोग्लियल सेल्स में पाए जाएंगे। तो इस जगह पर vimentin and vimentin related intermediate filaments पाए जाएंगे। और जो तीसरे तरह की इंटरमीडिएट फिलामेंट में प्रोटीन लगेगी और उसका नाम पड़ेगा उस इंटरमीडिएट फिलामेंट को का, उसको कहेंगे न्यूरोफिलामेंट्स। न्यूरोफिलामेंट्स नर्व सेल्स में पाया जाएगा। नर्व सेल्स के जो एक्सॉन्स होते हैं उसमें बहुत सारे intermediate filaments पाए जाते हैं, क्योंकि वहाँ पर भी नर्व सेल्स के एक्सॉन्स में भी बहुत स्ट्रेचिंग है, बहुत तनाव, बहुत वहाँ पर भी स्ट्रेस है। तो ये intermediate filaments नर्व सेल्स में भी मैकेनिकल स्ट्रेस को, अ, बर्दाश्त करने की क्षमता देते हैं, रेजिस्ट कराते हैं। और दूसरे तरह का जो इंटरमीडिएट फिलामेंट पाया जाएगा, ये तो तीन में, मेन जो फिलामेंट्स थे वो साइटोप्लाज्म में पाए जा रहे थे, और एक दूसरे तरह का intermediate filament, another category of intermediate filament जो कि न्यूक्लियस में पाई जाएगी, तो उसको कहा जाएगा nuclear लेमिन्स। Nuclear लेमिन्स जो nuclear इन्वेलप का इनर मेम्ब्रेन है उसको जो स्ट्रेंथ प्रोवाइड करेगी उसको कहा जाता है nuclear लैमिना। मैं आपको एक छोटा सा डायग्राम बना दूं।
ये Nuclear मेम्ब्रेन हो गई, इस पर राइबोसोम्स भी पाए जाएंगे। ये Nuclear पोर हो गया, ये इनर Nuclear मेम्ब्रेन हो गई, ये आउटर Nuclear मेम्ब्रेन हो गई, ये साइटोप्लाज्म हो गया। टू शो यहाँ पर सेंट्रोसोम पाया जाएगा और यहाँ पर ये सेंट्रियोल्स हो जाएंगे जो कि माइक्रोट्यूब्यूल ऑर्गेनाइजिंग सेंटर्स होंगे और यहाँ से माइक्रोट्यूब्यूल्स ओरिजिनेट होंगे। देखिए ये माइक्रोट्यूब्यूल्स हो गए, इस तरह से माइक्रोट्यूब्यूल्स जाएंगे और यहाँ पर Nuclear लैमिना फॉर्म होगा। ये Nuclear लैमिना है, ये जो रेड कलर से बनाया जा रहा है, ये हो जाएगा Nuclear Nuclear लैमिना। ये सेंट्रोसोम है, ये सेंट्रियोल्स हैं और सेंट्रियोल जो है ये माइक्रोट्यूब्यूल ऑर्गेनाइजिंग सेंटर है। तो ये हो गया माइक्रोट्यूब्यूल, माइक्रो माइक्रोट्यूब्यूल। और यहाँ पर ये बाहर जो है वो intermediate filaments पाए जाएंगे, ये हो जाएंगे साइटोप्लाज्म में, ये intermediate filaments हो जाएंगे। ये हो गया, सॉरी ये तो Nuclear मेम्ब्रेन हो गई और ये जो है ये हो जाएगा intermediate फिलामेंट। तो सारी चीज़ों को हम लोगों ने देख लिया कि ये Nuclear एनवेलप के बाहर साइटोप्लाज्म में intermediate फिलामेंट है, ये माइक्रोट्यूब्यूल है जो कि सेंट्रोसोम से एराइज हो रहा है और ये Nuclear एनवेलप है और Nuclear एनवेलप के इनर मेम्ब्रेन से अटैच्ड एक Nuclear लैमिना है और इसमें जो माइक्रोट्यूब्यूल पाया जाएगा इनसाइड द न्यूक्लियस उसको कहा जाएगा Nuclear लैमिन्स। Nuclear लैमिन्स को लैमिनिन से कंफ्यूज करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जो लैमिनिन्स होती हैं वो एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स में पाई जाती हैं और Nuclear लैमिन्स जो हैं वो न्यूक्लियस के अंदर nuclear inner nuclear membrane से अटैच्ड जो intermediate filaments होंगे उस प्रोटीन को कहा जाएगा Nuclear लैमिन्स, उस intermediate filaments को कहा जाएगा Nuclear लैमिन्स। और ये कहाँ पाया जाएगा? इन ऑल न्यूक्लिएटेड सेल्स, जितने भी न्यूक्लिएटेड सेल्स हैं सबके अंदर Nuclear लैमिन्स पाई जाएंगे इनसाइड Nuclear लैमिना। तो लैमिन एक अलग प्रोटीन है और लैमिनिन एक दूसरी प्रोटीन है। लैमिनिन, लैमिनिन जो है वो एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स में पाई जाती है और लैमिन जो है वो न्यूक-, Nuclear मेम्ब्रेन के इनर साइड पर, अ, intermediate filaments जो पाए जाएंगे उनको कहा जाएगा Nuclear लैमिन्स। ये जो intermediate filaments हैं वो जनरली परसिस्ट करते हैं हमेशा के लिए, दे आर परमानेंट स्ट्रक्चर्स। लेकिन न्यूक्लियस में पाए जाने वाला intermediate फिलामेंट जिसको हम कहते हैं Nuclear लैमिन्स, ये Filaments ब्रेक होते हैं ड्यूरिंग सेल डिवीज़न। जब माइटोसिस होती है तो माइटोसिस में जब एक सेल से दो सेल बनते हैं तो ये intermediate filaments जो Nuclear लैमिन्स के रूप में पाए जा रहे हैं वो ब्रेक कर जाते हैं छोटी यूनिट्स में। और फिर जब दो डॉटर सेल्स बन जाती हैं सेल डिवीज़न के बाद तो फिर ये रिफॉर्म हो जाते हैं। तो न्यूक्लियस में पाया जाने वाला intermediate फिलामेंट ब्रेक करता है ड्यूरिंग सेल डिवीजन और जब डॉटर सेल्स बनती हैं तो ये रिफॉर्म हो जाता है। साइटोप्लाज्म में पाया जाने वाला intermediate फिलामेंट ये एक तरह से परमानेंट स्ट्रक्चर बनता है और ये जनरली ब्रेक नहीं करता है। तो ये जो सब intermediate फिलामेंट का जो फंक्शन है वो टिश्यूज़ को मैकेनिकल स्ट्रेस से बचाता है, उसको बर्दाश्त करने की ये क्षमता देता है। तो it protects from mechanical injury. तो सेल्स रप्चर नहीं होते पा-, होने पाते हैं, सेल्स इंटैक्ट पड़े रहते हैं।